आज हम क्लास लेते हैं, हम इकनॉमिक्स में दो इम्पॉर्टेंट टर्म इस्तेमाल करते हैं और ए यानी वो है Implicit costs और Explicit costs. तो देखें Implicit cost से क्या मुराद है। The costs of the employer own resources are called implicit cost. It is also called imputed cost. यानी एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर से मुराद है ओनर। एम्प्लॉयर या ओनर के अपने जो रिसोर्सेज होते हैं उनका जो कास्ट होता है तो इस कास्ट को कहते हैं Implicit cost. एम्प्लॉयर के जो ओन रिसोर्सेज होते हैं, मिसाल के तौर पर एम्प्लॉयर के पास अपनी कैपिटल है, अपने लेबर है, अपनी बिल्डिंग है, तो इसका जो कॉस्ट है इस कॉस्ट को कहते हैं Implicit cost. Implicit cost हम पेमेंट नहीं करते, ये हमारे लिए सेविंग है। लेकिन अगर हमारे पास ये रिसोर्सेज ना हो और फिर हम ये बाहर से हायर करेंगे तो हम कुछ पेमेंट करेंगे, इसलिए इस कॉस्ट को कहते हैं Implicit cost. मिसाल के तौर पर employer having own capital, employer के साथ अपनी कैपिटल है, यानी ओनर के पास अपनी कैपिटल है। अब नो इंटरेस्ट is paid, अब एम्प्लॉयर यानी हम इंटरेस्ट अदा नहीं करते। हमारे पास अपनी कैपिटल है तीन मिलियन, हमने बिजनेस शुरू किया है, मोबाइल यानी का बिजनेस हमने शुरू किया है, हम मोबाइल सेट्स परचेस करते हैं कंपनी से और फिर पब्लिक को हम सेल करते हैं। तो ये बिजनेस है, इसके लिए तीन थ्री मिलियन की ज़रूरत है, तीस लाख की ज़रूरत है। हमने अपने घर से लाई यानी कैपिटल लाई, हमने बिजनेस शुरू कर लिया। अब हम नो इंटरेस्ट पेड, हम इंटरेस्ट अदा नहीं करते, आ, हम ये जो इंटरेस्ट एक्सपेंस है ये यहाँ पर सेव किया जाता है। हाँ, अगर हमारे पास अपनी कैपिटल ना होती तो हम बैंक से कर्जा हासिल करते और भी फिर बैंक को इंटरेस्ट एक्सपेंस अदा करते। लेकिन अब क्या है, एम्प्लॉयर के साथ हमारे पास अपनी कैपिटल है, अपनी रिसोर्सेज है, अपनी कैपिटल है थ्री मिलियन, अब हम पेमेंट नहीं करते, तो इस कॉस्ट को कहते हैं Implicit cost. ये एक्चुअल में हम पेमेंट नहीं करते, ये हमारे लिए क्या है, बेनिफिट है, गेन है, ये हमारे लिए सेविंग है। एम्प्लॉयर हैविंग ओन शॉप, हमारे पास अपना दुकान है, अपना बिल्डिंग है हमारे पास। अब अब नो रेंट is paid, यानी रेंट अदा नहीं किया जाता, हम रेंट बिल्डिंग का शॉप का हम किराया अदा नहीं करते। क्यों अदा नहीं करते? हमारे पास अपना दुकान है। अगर हमारे पास अपना दुकान ना होता तो फिर हम किराए पर लेता, बिल्डिंग है या शॉप है, और फिर हम रेंट यानी किराया अदा कर लेता। लेकिन इस केस में हम किराया अदा नहीं करते, तो इस ये कॉस्ट हमारे लिए क्या है, यानी सेविंग है, तो इस कॉस्ट को कहते हैं Implicit cost.
फिर कहते हैं एम्प्लॉयर हैविंग ओन एम्प्लॉयज़, यानी एम्प्लॉयर के पास यानी हमारे पास मिसाल के तौर पर हमारे पास अपने यानी एम्प्लॉय है यानी भाई है, रिश्तेदार है, वो हमारे पास यानी हमारे साथ दुकान में फ्री काम करते हैं। मिसाल के तौर पर हमारा बिजनेस है, हमारे पास दूसरा भाई है तो वो हमारे साथ काम करता है और फिर हम इसको सैलरी नहीं देते। अगर हमारे पास अपने एम्प्लॉयज़ ना होते तो हम बाहर यानी मार्केट से हायर करते और हम उनको सैलरीज अदा करते। अब यहाँ पर क्या है, सैलरी सेविंग है। तो सैलरी सेविंग क्यों है? Because the employer having own resources, अपने एम्प्लॉय है, लेबर है, रिश्तेदार है, भाई है वगैरह है, अपना दुकान है, अपनी कैपिटल है, तो इस वजह से कुछ कास्ट सेव हुए हैं, कुछ कास्ट की हम पेमेंट नहीं करते, तो इन कास्ट को कहते हैं इम्प्लिसिट कॉस्ट, इसको कहते हैं यानी इम्प्यूटेड कॉस्ट भी कहते हैं। ये तो आसान है, यानी ये एक्चुअल में ये हम पेमेंट नहीं करते। क्यों नहीं करते? कि हमारे पास अपने रिसोर्सेज होते हैं। अगर हमारे पास अपने रिसोर्सेज नहीं होते तो फिर हम बाहर से हायर करेंगे और फिर हम ये पेमेंट करेंगे। देखिए Explicit cost, अब ये आसान है। The cost of the external factors or resources that employer has to pay it are called explicit cost. जो एक्सटर्नल फैक्टर होते हैं, जो एक्सटर्नल रिसोर्सेज होते हैं और उसका जो कॉस्ट होता है, जो एम्प्लॉयर जो ओनर अदा करता है, तो इस कॉस्ट को कहते हैं Explicit cost. एक यानी एम्प्लॉयर के पास जो ओ, जो ओन रिसोर्सेज होते हैं उनके कॉस्ट को कहते हैं Implicit cost. कुछ रिसोर्सेज ऐसे होते हैं जो वो एम्प्लॉयर बाहर से यानी मार्केट से हायर करते हैं, तो इस रिसोर्सेज पर जो कॉस्ट आता है, जो अखराजात आते हैं, इसको कहते हैं Explicit cost. मिसाल के तौर पर हम जब बिजनेस करते हैं, मोबाइल बिजनेस हम करते हैं, कपड़े का कारोबार करते हैं, फर्नीचर का कारोबार करते हैं, शूज़ का कारोबार करते हैं, तो हम यानी सामान परचेस करेंगे तो इसको कहते हैं यानी मटेरियल कॉस्ट। जो हम चीज़ परचेस करते हैं या प्रोडक्शन के लिए जो हम मटेरियल परचेस करते हैं तो हम पेमेंट करेंगे, तो मटेरियल कॉस्ट क्या है, Explicit cost है। इस तरह लेबर कॉस्ट है, हम बाहर से कुछ लेबर यानी हायर करते हैं तो इनको हम डेली बेसिस पे या मंथली बेसिस है पे यानी तनख्वाहें देते हैं, पेमेंट करते हैं, तो इस कॉस्ट को कहते हैं Explicit cost. शॉप रेंट, हमारे पास अपना दुकान नहीं है, अब जब हम यानी किराया अदा करते हैं तो ये क्या है, ये Explicit cost है। इलेक्ट्रिसिटी बिल हम गवर्नमेंट को अदा करते हैं तो ये Explicit cost है। वेयर हाउस रेंट हमने यानी गोदाम किराए पर लिया है तो इसको हम पेमेंट करते हैं, ये क्या है, Explicit cost. ट्रांसपोर्ट कॉस्ट है, यानी जो चीज़ हम लाते हैं तो इसको हम पेमेंट करते हैं तो इसको ये क्या है, ये भी Explicit cost है। यानी जो हम एक्चुअल में पेमेंट करते हैं इसको कहते हैं Explicit cost, और वो कॉस्ट जो एम्प्लॉयर की ओन रिसोर्स की, की वजह से सेव किया जाता है, बच जाता है, तो इन कॉस्ट को कहते हैं Implicit cost. Explicit cost का जो दूसरा नाम है इसको कहते हैं out of pocket cost. Out of pocket cost इसका यानी ये सेकेंड नेम है, आउट ऑफ पॉकेट कॉस्ट भी इसको कहते हैं। इसके बाद है कुछ और टर्म है, यानी एक है अकाउंटिंग प्रॉफिट और एक है इकोनॉमिक प्रॉफिट, तो ये भी इसके साथ रिलेटेड है, इस पर हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे।